नमस्कार, स्वागत, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और इस वक्त आप अपना और मेरा दोनों का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हाँ जी, क्या हाल चाल है? आज मैं आपको अपने इस चैनल में बताऊंगी धूप से जुड़े हुए चमत्कारी उपाय, ऐसे उपाय जो आपकी ज़िंदगी बदल देंगे। जी हाँ, आइए जानते हैं क्या वो उपाय हैं। जब भी आपको कोई राह दिखाई ना दे, जब आपको लगे ज़िंदगी धुंधला धुंधला हो गई है, तो ये धूप, धूप जानते हैं ना, जब भगवान के आगे धूप जलाते हैं, लोग कहते हैं घर में अगरबत्ती नहीं जलानी चाहिए, उसमें बास होता है, भगवान को धूप बहुत पसंद है, तो कोई लोबान की धूप जलाता है, तो कोई गूगल की धूप जलाता है, कोई चंदन की धूप जलाता है, तो आप और मैं भी निश्चित रूप से धूप जलाते हैं। हम हवन में भी धूप का इस्तेमाल करते हैं। धूप भगवान को बेहद पसंद है। धूप एक ऐसी चीज़ है जो बाजार में आसानी से मिल जाती है। धूप हमारे खोई हुई ज़िंदगी में हमारा खोया हुआ प्यार वापस लेकर आ सकती है, तो जवाब है हाँ, धूप आपकी और मेरी ज़िंदगी में सुकून भी वापस ला सकती है। आइए, आज से पहले आपने ज्योतिष के अंदर कभी ये चमत्कारी धूप के उपाय नहीं सुने, इलायची के सुने, लौंग के सुने, बादाम के सुने। आज मैं आपको पहली बार धूप से जुड़े चमत्कारी उपाय बताऊंगी। जब भी राह दिखाई ना दे, चारों तरफ लगे अंधेरा, कीजिए चमत्कारी धूप के उपाय। धूप शनिवार वाले दिन काले रंग की धूप मंदिर में दान करनी चाहिए। धूप सुबह और शाम अपने घर में जरूर जलानी चाहिए। रसोई में अगर रात्रि में पूरी रसोई साफ कर कर बर्तन धोकर बर्तन वाली जगह पर धूप जला दी जाए तो उस घर के अंदर दरिद्रता, गरीबी, बीमारी, हारी, रोग, दोष, नजर सब खत्म हो जाती है। शाम के समय में घर के दरवाजे पर जो लोग धूप जलाते हैं और अपने अतिथि का स्वागत धूप जलाने जलाकर करते हैं, मतलब अतिथि के आने से पहले ही घर में धूप जला देते हैं, तो अतिथि के साथ बाहर से आने वाली कोई भी नेगेटिविटी आपके घर में नहीं आती। ब्राह्मण को धूप हफ्ते में एक बार दान देने वाला, उसके हाथ में देने वाले को स्वयं हरि विष्णु की कृपा मिलती है। मंदिर में जाकर धूप जलाने से, अलग-अलग भगवान के सामने धूप जलाने से अत्यधिक मन की इच्छाएं पूर्ण होती हैं। जिसे आप प्यार करते हैं उसकी तस्वीर के सामने धूप जलाइए अगर वो आपसे नाराज हो गया है, और धूप अगर गुलाब की हो तो बहुत ही उत्तम। मरे हुए व्यक्ति की तस्वीर के आगे ही धूप नहीं जलाते हैं। आपसे जो नाराज हो गया उसकी तस्वीर के आगे या अपने फोन पर उसकी तस्वीर लगाकर और उसको स्टिल कर कर उसके आगे धूप जला दीजिए और बोलिए कि मुझ तुझे मेरी याद आए तू मुझे फ़ोन करे। लेकिन जब वो आपको फ़ोन करे, एक मिस कॉल भी करें तो इतराइएगा मत, तुरंत फ़ोन में पॉजिटिव जवाब दीजिएगा। अमावस की रात पर घर की छत पर धूप जलाने से पितृदोष खत्म होता है और नजर हटती है। पीपल के पत्ते पर धूप रखकर अगर पीपल के पेड़ के नीचे जलाई जाए तो हमारी हर इच्छा पूर्ण होने के साथ साथ हमारे घर से पितृदोष, नजर दोष खत्म होता है। धूप अगर हवन सामग्री में जलाई जाए तो घर की नेगेटिव एनर्जी भी दूर होती है। हमारे देश के प्रधानमंत्री तक ने ये बात मानी कि हमें हवन करना चाहिए, घर को साफ शुद्ध रखना चाहिए, घर का माहौल अच्छा करना चाहिए। कोरोना जैसी इस बीमारी को दूर करने के लिए घर के अंदर एक अच्छा स्वास्थ्यिक माहौल बनाने के लिए अगर आपके पति और आपकी लड़ाई बहुत होती है तो रात को सोने से पहले कमरे में थोड़ी देर धूप का या लोबान का धुआं दे दीजिए, इससे भी आपको बहुत फायदा होता है।
गुड़ और धूप मिलाकर अगर शनिदेव वाले, शनिवार वाले दिन शनिदेव के मंदिर में चढ़ाई जाए तो जलाई जाए तो शनिदेव की विशेष कृपा होती है, शनि दोष से मुक्ति मिलती है। नकारात्मक शक्तियों को घर से दूर करने के लिए घर में तीन बार सुबह, दोपहर और शाम धूप जलाकर पूरे घर में उसका धुआं दीजिए। गाय के बने हुए, गाय के गोबर के बने हुए उपले के ऊपर अगर धूप रखकर घर में जलाई जाए और किसी के ऊपर ऊपरी हवा होती हो, किसी के ऊपर जादू टोना होता हो, किसी के ऊपर आत्मा आती हो, तो वो कष्ट तकलीफ भी दूर होती है। नहाते वक्त अगर आप धूप जलाएं और आपका विवाह नहा हो रहा हो तो नहाते वक्त नहाते वक्त अगर कमरे में, बाथरूम में धूप जलाकर नहाया जाए तो आपके विवाह के रास्ते में जितनी भी परेशानियां, प्रॉब्लम क्यों ना आ रही हो, वो सही होती है। पुराने ज़माने में राजा महाराजा जब शादी करते थे तो सुहागरात से पहले दुल्हन को धूप के धुएं से नीचे से ऊपर तक पूरा नहलाया जाता था, उसके बाद उसे सुहागरात के लिए कमरे में भेजा जाता था। तो समझिए धूप का महत्व कितना महत्वपूर्ण होगा। पुराने ज़माने के अंदर जितनी भी रानियां थीं वो अपने बालों के अंदर धूप, जो धूप होती है उसका धुआं लेती थी, क्योंकि उस टाइम पर ऐसे शैम्पू या कंडीशनर्स या खुशबू के लिए कोई चीज़ नहीं आती थी। तो धूप का धुआं अपने बालों में दिया जाता था जिससे बालों में से सुगंध आए और ऐसा करने से पति मोहित होकर उसकी ओर आकर्षित होता था ताकि वो उसके काबू में रहे। धूप के ये चमत्कारी उपाय आपकी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी धूप का एक ऐसा चमत्कारी उपाय जो आपकी ज़िंदगी के अंदर कैसी भी इच्छा क्यों ना हो, आप धूप को बोल दीजिए और वो इच्छा कर लीजिए। आप धूप अपने हाथ में इस तरह से बार बार गोल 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 करेंगे, उसे एक साइज देंगे, एक आकार देंगे। उस वक्त आपकी जो भी विश हो वो बोलते रहिए और लगातार ऐसा आप इकतालीस दिन तक कीजिए और इस धूप को जाकर शेरा वाली माँ के मंदिर में जला दीजिए। और आपको बिल्कुल नागा नहीं करना। अगर आपके पीरियड्स बीच में आ जाएं तो आप ये धूप अपने ही हाथ में बनाकर पंडित जी को दे दीजिए कि पंडित जी मेरे सामने ये माता रानी के सामने जला दो। इकतालीस दिन तक लगातार एक ही मुराद मानकर माँ के सामने ये धूप जलाकर आइए। इकतालीस दिन से पहले आपकी वो मुराद पूरी हो जाएगी। समय एक ही हो, मंदिर एक ही हो और धूप एक साथ इकट्ठी खरीद कर रख लीजिएगा। धूप धूप जो है उसके जो फ्लेवर्स हैं वो बार बार बदलिएगा मत। कई बार क्या होता है हम एक पैकेट धूप ले ले, अगली बार वो ना मिले, तो ये आप इकतालीस दिन का उपाय कर कर देखिए, आपकी जैसी भी इच्छा क्यों ना हो वो पूर्ण ज़रूर होगी। तो कीजिएगा ये चमत्कारी उपाय, आपके दिल की हर मनोकामना पूर्ण हो। लेकिन इसके लिए अपने स्वभाव को बदलिए, मन को पॉजिटिव रखिए, अच्छा बोलिए, अच्छा होगा और लोगों को मौका दीजिए, उनको माफ़ करिए और ज़िंदगी के अंदर अच्छा होने के लिए सत्यनारायण भगवान की कथा महीने में एक बार ज़रूर कीजिए अपने घर में, अपने ऑफिस में। आपके घर में धन भी बरसेगा, आपकी इच्छाएं भी पूर्ण होंगी। सोच को पॉजिटिव रखिए और कोशिश कीजिए आपके नाखून छोटे-छोटे हों, आप बालों को हमेशा बांध कर रखें। खाना बनाते वक्त खाना बनाकर सबसे पहले घर के किसी बड़े को खिलाएं, फिर स्वयं खाना खाएं। रसोई को झूठा ना करें, रात में झूठे बर्तन ना रखें। ये छोटी-छोटी बातें अगर आप अपने जीवन में उतारेंगे, सम्मान देंगे तो सम्मान ज़रूर मिलेगा। जय माता दी।